डियर इस्टुडेंट वेलकम टू आल जैसा कि आप लोग जानते क्लास 10 यानि यूपी बोट के हम लोग क्या पढ़ रहे हैं समाजिक भी ज्यान पढ़ रहे हैं और इसमें आज की जो टापिक है वो संसाधन नियोजन तो संसाधन नियोजन को हम पढ़े उसके पहले आपके 5 वीडियो सोसल के अपलोड किये गए हैं अगर आप नहीं देखें जरूर देख लें जहां से आप समझ पाएंगे अपका वीडियो आता रहेगा आप अपने वीडियो चैनल को सस्क्राइब कर लिए बेल आइकन प्रेस कर देए ताकि आपको जानकारी हो जाए कि आपका वीडियो अप्लोड कर दिया गया चलिए इस्टार्ट करतें देखें नियोजन का मतलब क्या होता कि उसे एक ब्यवस्ते तरीके से नियोजित करना मतलब उसे ब्यवस्ते तरीके से उपयोग करना देखे संसाधन हमारे पास हो सकते हैं लेकिन अगर हम उसे ब्यवस्ते तरीके से उपयोग करेंगे तो लांग टाइम तक चल सकते हैं अगर हम उसे अच्छे तरह से उसका उपयोग नहीं करेंगे तो बहुत कम समय के लिए चलेगा कामन बात है जैसे आपकी पुस्तक है आप अपने पुस्तक को लिए एक संसादन है जहां से आप ग्यान अरजित करते हैं अगर आप उसके उपर कबर कर दिये हैं उसे सेप्टी उसके पानी में नहीं डालते हैं पानी से भीगता नहीं है तो उसे अगर आप सेप्टी से यूज करते हैं बचाओ के साथ उपयोग करते हैं तो वह किताब आप तो सालवर पढ़ते हैं यह साथ में आपके जो कलिक्स होते हैं जो आपके जूनियर्स होते हैं अगर आप उन अंत होते होते वह किताब इतनी गंदी हो जाती है कि आप उसे देखना नहीं चाहते पढ़ने की बाती छोड़ दीजी तो कंडीसन ये एक जो संसाधन हमारे पास है चाहे वो प्राकृतिक है चाहे वो कृति में उन संसाधनों का उपयोग हमें कैसे करना चाहिए उनका नियोजन एक सर्मान रंडनी ते कह रहा विबेक पूर्ड यानि उसे एक विबेक तरीके से यानि एक उसे सही तरीके से उपयोग करना क्या कहलाता है नियोजन कहलाता है इसलिए भारत जैसे देश में जहां संसाधनों के उप्लप्ड़ता में बहुत अधिक बिवित्ता है भारत में अगर संसाधनों की बात करें तो कहीं आप देखेंगे भारत में सिर्फ और सिर्फ पहारी बिल्ट है कहीं पे सिर्फ पठारी बिल्ट है कहीं पे सिर्फ क्या है धरातल है मतलब समतल जमीन है कहीं पे समुद्टटी इलाका है तो जो समुद्टटी इलाके होते हैं जो पठारी जमीन होती है जो मारना लेंड की चट्टाने है जो बेंद करम की चट्टाने उन चट्टानों से कोईला निकाला जाता है बालुआ पत्था निकाला जाता है लेकिन जो मैदानी छेत्र हैं वहाँ पे सिर्फ और सिर्फ खेती की जाती है तो पता चलक जिस छेत्र म यहां पर नियोजन ऐसा हो कि जहां पर है वहां पर भी ऐसे कोई उद्धोग लगाए जाए जहां सुने ट्रांसपोर्ट की माद्धियम से वहां तक उपलब्द कराई जिसको उसकी नीड है जैसे मान लिजी कापको बलू पत्थर चाहिए आपको गिट्टी मोरण चाहिए यहां एएं एक तरह के प्रदेश हैं जहां इक तरह के संसादों की परचुरता है करारें यहां एसे Прदेश हैं जहां पर प्लिवा की बहुत चाहंदा है। जैसे जहां परेल के संसाधन बहुत जाद है। कुछ ऐसे प्रदेश भी हैं जो संसादनों की उपलबदता के संदर में आत्म निर्भार के रहा है कुछ ऐसे हैं जहां पे संसादन इतने जादा है को आत्म निर्भार है उनको कोई दिक्कत ही नहीं है लेकिन कुछ ऐसे प्रदेश भी हैं जहां संसादनों की अत्यधिक कमी ह उदारण के लिए हम बात करते हैं जारखंड मदपरदेश और 36 गड़ आधि प्रांतों में खनिजों और कोईलों के प्रचुर भंडार है अब इन्हें कोईला और खनिज के लिए किसी और पे निर्भन नहीं रहना चुकि इनके पास इतना प्रचुर भंडार है कि खुद पे निर्भन है अपने आप से इनकी पूर्ती हो जाती है और राचल प्रदेश में जल संसाधन प्रचुर मात्रा में पाय जाती है याद रखे है कहां कहां पे है आप से भरने के लिए देता है और राचल प्रदेश में जल संसाधन प्रचुर मात्रा में पाय जाती है परंत मूल बिकास की कमी है लेकिन वहां पे मूल बिकास नहीं है ठीक है संसाधन तो है लेकिन उसका बिक्सित नहीं किया गया जो और आचल प्रदेश में संसाधन है बिजली क्या कहते हैं पानी के संसाधन लेकिन उसका उपयोप करके अलेक्ट्रिसिटी नहीं बनाई जा रही तो कहीं नहीं संसाधनों की वहां पर कमी है परंद विकास की कमी राजस्थान में पॉन और सौर उर्जा संसादनों की बहुत आयत है लेकिन जल संसादन की कमी राजस्थान में क्या है बिंड इनर्जी बाई जाती है सौर उर्जा बनाई जाती है चुक्ता पान जादा होता है लेकिन वहां पे पानी की बहुत कमी है और पानी की कमी के का पाने चोते जीक हों यह भी साफ करतें फिर उसे पीतें तो कही न कहीं वहाँ पर पानी की बहुत ज़्यादा कमी है लेकिन एक ऐसा प्रदेश है जहां पर अवर्णाचल प्रदेश की बात करने पानी बहुत ज़्यादा है लदाक का सीथ मरुस्तल देश के अन्न भागों से अलग थलग पढ़ा है कहरा ह यह पर देश सांस्कृतिक बिरासत का धनी है परंत यहाँ जल आधार भूस और सनरचना तथा कुछ महत्पूर्ण खनीजों की कमी है इसलिए राष्टी प्रांती प्रादेशिक और अस्थानी अस्तर पर संतुलन संसाधन नियोजन की आउ सकता है यही एक कारण है कि पूर आपकी स्थिति क्या है आप देखते हैं आपके गरों में आप बैठ जाते हैं नियोजन देखते हैं नियोजन देख करके उसके बाद सरकार को गालियां बखते हैं एक पेट्रोल के दाम बढ़ रहे हैं लेकिन क्या आप पेट्रोल का सही उप्योप करते हैं बेफालतों की तो कहीं न कहीं आप उसका नियोजन खुद नहीं कर रहा है जो कामन सी चीज़ें आप सुबाथ पांच किलो मीटर दोड़ने जाते हैं इससाइज करने जाते हैं लेकिन उसके लिए गाड़ी से जाते हैं श्टेडियम तक जाएंगे वहां तक जाएंगे अपडल भी जा सकते यहां पैंड़ स्फासे करूं Clinton पर जिस्तार कृष्ठ सब्सक्राइए। लिए लोग मर जाते हैं कितने बच्चे प्यास से मर जाते हैं तो कहीं ने कहीं जो संसाधन आपके पास आपके पास पानी अपलेबल है आप यूपी के हैं आपके पास पानी मिल जाता है लेकिन आपके उत्तर प्रदेश में ही जो दच्छडी उत्तर प्रदेश है जहां पर पहारी जमीन है आप देखे होंगे बिंध करम की चटाने है बिंधा चल का छेतर है अब उन चटानों के बीच में पानी की मात्रा बहुत कम है वहां पर पानी की उपलब्दता बहुत कम है जिसकी हो जासे वहां के बहुत सारे लोग प्यासे रहते हैं दिन में बहुत कम पानी पीतने एक बाल्टी में नहाना दोना उंता सारा हो जाता है क्योंकि पानी की उपलगता बहुत जादा है बहुत कम है लेकिन आपकर यहाँ पानी के पास आप पास अगर उसकी बचत करेंगे तो दूसरे लोगों के लिए आने वाले भविष्ट के लिए वो संसाधन बहुता, एक धर्म बनता है, संसाधनों का नैतिक रूप से उपयोग किया जाए, उसका दुरूपयोग न ही ना किया जाए, ठिक, भारत में संसाधन नियोजन, नियोजन एक जिटिल प्रक्रिया है, इसमें निमलिखी तोपान है, अलग-अलग क्रम है, कैसे हैं पहला देखि सब्क्राइब इस प्रदेश में वो सारी चीजे पहुंच जए जिसको इसको उसकी आउसके उसको उसके उपयोग कर सकते तो ट्रांस्पोर्ट का खर्चा बढ़ जाता है। इस कार्य में छेत्री सर्वेच्षण, मानचित्र बनाना और संसाधनों का गुडवक्ता और मात्रात्मक अनुमान लगाना है, वह आपन करना होता है। संसाधन विकास योजना हैं लागो करने के लिए उपयोक्त प्रदोग की कौशल और संस्था गत्न योजन हाचा तैयार करना होता है। जो अ Maßन्साधन असके पर विकास योज्णा लगाने के लिए एक संस्था बनाई जाएगी अच्छी मोस्ति ते पर दरी आइतरूर में आपन ऑसको कौसल विकासी जाए है क्षमथपयृ amat is us वो aspects enum एह दालने सब नहीं सब्कुछ हो वहुष सब लेकिन आपको खाना पकाना ही नहीं सब्सक्त आप आप रोटी खा सकते हैं, उसी प्रकार से आपके पास संसाधन तो हैं, लेकिन आपके पास अगर कौशल नहीं है, उस संसाधन के उपयोग करने का, दोहन करने का आपके पास कौशल नहीं है, तो फिर उस संसाधन आपके लिए क्या है, बेकार है, आपके पास गाड़ी खड़ स्वाधिन्ता के बाद भारत में संसादन नियोजन के उद्देश की पूर्ती के लिए प्रथम पंचवर्थी योजना से ही प्रियास किये गए हैं। उपनिवेशन का इतिहास हमें बताता है कि उपनिवेशन को ने संसादन संपन प्रदेशों विदेशी आक्रमरकारियों के लिए मुख्या कर सक रहे हैं। झाल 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 झाल